वेल्किम बेक टो माई चैनल गर्णिंग एटीज तो फ्रेंज देखे रहे हैं मेरे सामने हॉली हॉक का प्लांट ये एक ही प्लांट है मेरे पास वो भी कैसे है कि मैंने कुछ हॉली हॉक की बीज ग्रो किये थे जो कि कुछ टाइम तक वो ग्रो नहीं हुए और कुछ एक है जिसको यह नहीं मालूम कि हॉली होक का लीव कैसा होता है उनकी पहचान नहीं है तो फ्रेंज पहली बार में इसको ग्रो कर रही थी तो इसलिए मुझे पता नहीं चला तो यह इस गंबले में एक इसका गुल्दाओदी का पोदा लगा था उसके साथ ही कुछ मिट्टी म बीज जो हैं रह गया होंगे उसी स्वाइल को मैंने गुल्दाओदी के पोदी के लिए डाला होगा और तो वो बीज इसमें एक दो बीज निकल कर आए तो एक बीज इसमें अच्छा ग्रो हो गया और एक तो नहीं हुआ और इससी तरह से मैंने इसको ग्रो होने दिया मैं क्या निकलता है इसमें और इसमें अब जाकर इसमें बर्ड आएं और एक फ्लार आज खिला है इसमें तो देखिए कितना सुन्दर लग रहा है पिंग कलर का बरजंटा कलर का फ्लार है देखिए इस तरह से दिखातू लाइट में देखिए और इसमें और भी बहुत सी बर् सेक करें मैं इसको सेव करूंगी और देखि इसकी गमले में midty भी बहुत कम है अब मैं थोड़ा से इसमें fertilizer डालूंगी क्यों कि फूलों को स्टे करने के लिए इसको fertilizer की भी जरूरत है और अगे कलियों को खिलने के लिए nutrition की भी जरूरत है तो इसमें अब मैं कावडंग कमपोस्ट, बोन मील और नीम खली इसमें mix करके डालूंगी तो ये मेरा holy hawk का plant आप देख रहे हैं, first time ये मैंने 20 से ग्रो किया है, एक ही